आज हम लोग आपकी कक्षा बारह में कवि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी द्वारा रचित यमुना छवि के दूसरे पद्यांश का संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और काव्य सौंदर्य लिखना सीखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग हमेशा की तरह एक बार इस पद्यांश को पढ़ेंगे और इसमें जितने भी शब्द आए हुए हैं, जितने भी शब्द आए हुए हैं, पहले इन सभी शब्दों पर एक नज़र डालेंगे और यदि इनमें से किसी का भी अर्थ कठिन होगा तो पहले उसका सरल अर्थ देखेंगे, फिर उसके बाद हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस पद्यांश में आए हुए सभी शब्दों का सरल अर्थ देख लेते हैं। तीन पै, तीन पै मतलब जिस पर, अर्थात यमुना के जल पर, तो हमको यमुना के जल पर ही बोलना है, ठीक है। जेहि छिन, जेहि छिन मतलब जिस क्षण या जिस समय, जिस क्षण या जिस समय, दोनों होता है, जो आपको अच्छा लगे एक लेकर के व्याख्या कर लीजिए। चंद ज्योति, चंद ज्योति मतलब चंद्रमा की ज्योति या चंद्रमा की किरण, दोनों होता है, जो आपको अच्छा लगे एक लेके व्याख्या कर लीजिए। राका निशि, राका निशि माने पूर्णिमा की रात, राका निशि माने पूर्णिमा की रात। आवती, आवती मतलब आती है, लेकिन आप इसको बदल के कह सकते हैं पड़ती है, यानी जो चंद्रमा की किरणें पृथ्वी पर आती हैं तो इसका मतलब यही है कि वह पृथ्वी पर पड़ती हैं या जमुना के किनारे उसके जल पर पड़ती हैं तो पड़ती हैं, ठीक है। जलमय, जलमय मतलब जल में, वैसे तो इसको पानी में भी कह सकते हैं लेकिन जल में ही ज़्यादा अच्छा है। मिलकै, मिलकै मतलब मिलकर, मिलकै माने मिलकर। नभ, नभ माने आकाश, नभ माने आकाश। अवनी, अवनी माने धरती या पृथ्वी, दोनों होता है, जो आपको अच्छा लगे एक लेके व्याख्या कर लीजिए। लौ, लौ माने तक, लौ माने तक। तान, तान माने तंबू, जिसको आप टेंट कहते हैं, तंबू। लेकिन यहाँ पर कवि किसको तंबू कह रहे हैं हम लोग व्याख्या में देख लेंगे। तनावती, तनावती मतलब तान देती है, तनावती माने तान देती है।
होत मतलब हो जाता है, होत माने हो जाता है। मुकुरमय, मुकुरमय मतलब दर्पण के समान, जिसमें हम लोग चेहरा देखते हैं, जिसको आप शीशा भी कहते हैं, तो दर्पण के समान। सबय मतलब सब कुछ, सबय मतलब सब कुछ। तबय मतलब तब, तबय माने तब। उज्जल, उज्जल माने उज्जवल या सफ़ेद, उज्जवल या सफ़ेद या श्वेत भी आप कह सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे। एक ओभा, देखिए एक ओभा का मतलब सुशोभित होती है या अत्यंत सुशोभित होती है, दोनों कह सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे एक कह के व्याख्या कर लीजिए, ठीक है। सुशोभित होती है या अत्यंत सुशोभित होती है। तन मन दोनों शब्द सरल है। नयन माने नेत्र या आँख, नेत्र या आँख। जुड़ात, जुड़ात मतलब शीतलता प्राप्त होती है, जुड़ात माने शीतलता प्राप्त होती है। देख, देख मतलब देख कर, देख माने देख कर। सुंदर सरल है, कोई दिक्कत नहीं है। सो मतलब इस या इस प्रकार, इस या इस प्रकार, दोनों होता है, जो आपको अच्छा लगे एक कह के व्याख्या कर लीजिए। शोभा, शोभा यानी कि शोभा, शोभा यानी कि शोभा, ठीक है। सो, सो का मतलब यहाँ पर है वह, सो माने वह। को मतलब कौन, को मतलब कौन। कवि, कवि माने कवि, कवि माने कवि, जो सरल है, कोई दिक्कत नहीं है। छवि, छवि माने सुंदरता, छवि माने सुंदरता। कह सके मतलब कह सकता है या वर्णन कर सकता है, कह सकता है या वर्णन कर सकता है, दोनों होता है, जो आपको अच्छा लगे। ता क्षण, ता क्षण मतलब उस समय या उस क्षण, उस समय या उस क्षण, दोनों होता है, जो आपको अच्छा लगे। जमुना, जमुना नदी है, सरल है, कोई दिक्कत नहीं है। नीर की मतलब जल की या पानी की, जल की या पानी की, दोनों होता है, जो आपको अच्छा लगे एक लेके व्याख्या कर लीजिए। मिली मतलब मिलकर, मिली मतलब मिलकर। अवनी, अवनी मतलब धरती या पृथ्वी, एक बार यहाँ भी आ चुका है। अवनी माने धरती या पृथ्वी, दोनों में से कोई एक लेकर के व्याख्या कर लीजिए, ठीक है। और सरल है। अंबर, अंबर माने आकाश, अंबर माने आकाश। रहत, रहत का मतलब रहते हैं या मिल जाते हैं, रहते हैं, मिल जाते हैं, ठीक है। छवि, छवि माने सुंदरता, पहले भी आ चुका है, छवि माने सुंदरता यहाँ पर आ चुका है, छवि माने सुंदरता। एक सी, एक सी मतलब एक समान, एक सी मतलब एक समान। नभ माने आकाश, ये भी दोबारा आ रहा है आकाश। तीर की मतलब किनारे की, तीर की मतलब किनारे की।
तो सभी शब्दों का सरल अर्थ हो गया। अब हम लोगों को इस पद्यांश की व्याख्या सीखनी है, लेकिन व्याख्या सीखने से पहले थोड़ा सा हम लोग इसका संदर्भ और प्रसंग लिख लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग इसकी व्याख्या को सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसका संदर्भ लिख लेते हैं। आप संदर्भ हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित यमुना छवि शीर्षक से उद्धृत है। इसके रचयिता भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका संदर्भ पूरा हो जाएगा। चलिए अब प्रसंग लिख लेते हैं। आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने यमुना के जल पर पूर्णिमा की रात में चंद्रमा की किरणों के पड़ने से उत्पन्न सौंदर्य का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका प्रसंग भी पूरा हो जाएगा। चलिए अब हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखते हैं। तो कवि कहते हैं, तिन पै जिहि छिन चंद ज्योति राका निशि आवती जल में मिलिकै नभ अवनी लव तान तनावती। देखिए इस पद्यांश में हम लोग दो दो लाइन लेकर के ही एक साथ व्याख्या करेंगे, तभी हमारा वाक्य पूरा बनेगा। तो प्रस्तुत पद्यांश में कवि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि, अब आ जाइए पद्यांश पर, कहते हैं कि पूर्णिमा की राका पूर्णिमा की रात में, निशि रात में, पूर्णिमा की रात में चंद्रमा की किरणें, चंद्र ज्योति चंद्रमा की किरणें जिस समय, जेह छिन, जिस समय यमुना के जल पर, तिन पे यमुना के जल पर पड़ती हैं, आवती पड़ती हैं, तब ऐसा लगता है जैसे वह, इतना भाव के अनुसार वाक्य को पूरा करने के लिए अपनी तरफ से जोड़िए, फिर ध्यान से सुनिए। तब ऐसा लगता है जैसे वह, अब आ जाइए फिर लाइन पर, जैसे वह यमुना के जल में मिल करके, मिल के, मिल करके आकाश से धरती, अवनी माने धरती, तो आकाश से धरती तक, लव तक तंबू, तान माने तंबू तान देती है, तनावत तान देती है, तंबू तान देती है। और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए एक बार फिर से दोनों लाइन की व्याख्या को देखते हैं। देखिए मैंने कहा कि सबसे पहले आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके पहले थोड़ा सा लिख लेंगे। क्या लिखेंगे ध्यान से सुनिए। प्रस्तुत पद्यांश में कवि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि, अब आ जाइए पद्यांश पर, कहते हैं कि पूर्णिमा की रात में चंद्रमा की किरणें जिस समय यमुना के जल पर पड़ती हैं तब ऐसा लगता है जैसे वह, इतना आपने जोड़िए, तब ऐसा लगता है जैसे वह यमुना के जल में मिल करके आकाश से धरती तक तंबू तान देती है। और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए आगे देखिए। आगे कवि कहते हैं, होत मुकुर में सबय तबय उज्जल इक ओभा, तन मन नयन जुड़ात देखि सुंदर सो शोभा। आगे कवि कहते हैं, जब चंद्रमा की, इतना आपने जोड़िए, जब चंद्रमा की उज्ज्वल किरणें यमुना के जल पर पड़ती हैं, फिर इतना आपने जोड़िए, यमुना के जल पर पड़ती हैं। एक बार फिर ध्यान से सुनिए, जब चंद्रमा की उज्ज्वल किरणें यमुना के जल पर पड़ती हैं तब सब कुछ दर्पण के समान हो जाता है। अर्थात चंद्रमा की उज्ज्वल किरणें भी दर्पण के समान दिखाई देती हैं और यह सुंदरता अत्यंत सुशोभित होती है। एक ओभा, और यह सुंदरता अत्यंत सुशोभित होती है। इस सो इस सुंदर सुंदरता को देख करके तन कामा मन और आँखों को शीतलता जुड़ात शीतलता प्राप्त होती है। और फिर पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए एक बार फिर से दोनों लाइन की व्याख्या को देखते हैं।
देखिए मैंने कहा कि थोड़ा सा अपने से जोड़ लेंगे। जब चंद्रमा की, इतना अपने से जोड़िए, जब चंद्रमा की उज्ज्वल किरणें यमुना के जल पर पड़ती हैं तब सब कुछ दर्पण के समान, मुकुरमय दर्पण के समान हो जाता है। अर्थात चंद्रमा की उज्ज्वल किरणें भी दर्पण के समान दिखाई देती हैं और यह सुंदरता अत्यंत सुशोभित होती है। इस सुंदर सुंदरता को देख करके तन कामा मन और आँखों को शीतलता प्राप्त होती है। और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए आगे देखते हैं। आगे कवि कहते हैं, सो को कवि जो छवि कह सके ताछन जमुना नीर की मिल अवनि और अंबर रहत छवि इकसी नभ तीर की। बहुत ही सरल लाइन है। आगे कवि पुनः कहते हैं, जब पूर्णिमा के, जब पूर्णिमा की रात में चंद्रमा की किरणें, इतना अपने से जोड़िए, जब पूर्णिमा की रात में चंद्रमा की किरणें यमुना के जल पर पड़ती हैं उस समय, ताछन उस समय यमुना के जल की सुंदरता को वह सो वह कौन सा, को कौन सा, वह कौन सा कवि है जो कह सकता है। जब फिर अपने जोड़िए, जब चंद्रमा की किरणें यमुना के जल पर पड़ती हैं तब धरती और आकाश मिल करके एक समान हो जाते हैं। उस समय आकाश से यमुना के किनारे तक की सुंदरता एक समान, एक सी, एक समान दिखाई देती है। चलिए पूर्ण विराम लगा देंगे। एक बार फिर से दोनों लाइन की व्याख्या को देखिए। देखिए इस बार हो सकता है कि शब्द आगे पीछे हो जाए लेकिन भाव वही रहेगा। ध्यान से सुनिए। मैंने कहा थोड़ा पहले से भाव के अनुसार अपने से जोड़ लीजिए, तो आप कहेंगे पूर्णिमा की रात में जब चंद्रमा की किरणें यमुना के जल पर पड़ती हैं, अब आ जाए लाइन पर, यमुना के जल पर पड़ती हैं उस समय, ताक्षण उस समय यमुना के जल की सुंदरता, सुंदरता को वह कौन सा कवि है जो कह सकता है।
जब चंद्रमा की किरणें यमुना के जल पर पड़ती हैं तब धरती और आकाश मिलकर एक समान हो जाते हैं और आकाश से यमुना के किनारे तक की सुंदरता एक समान दिखाई देती है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी। चलिए अब हम लोग इस पद्यांश का काव्य सौंदर्य देख लेते हैं। यदि इस पद्यांश में रस की बात करें तो इसमें श्रृंगार रस है। यदि छंद देखा जाए तो यह छप्पय छंद है। यदि अलंकार की बात करें तो इसमें मुख्य रूप से अनुप्रास और उपमा अलंकार है। भाषा इस पद्यांश की ब्रज है, शैली इसकी मुक्तक है और गुण इसमें माधुर्य है। और यदि शब्द शक्ति देखी जाए तो शब्द शक्ति इसमें अभिधा और लक्षणा दोनों है।